जनवरी के मौके पर हर कोई देशभक्ति के रंग में रंगा हुआ है, लेकिन यह जानना बेहद ज़रूरी है कि आखिर जो गणतंत्र हमें मिला वो किस तरह से मिला। और चूँकि वाराणसी में हम आज आपको ये बताना चाहें कि धर्म की नगरी तो है ये, लेकिन जो आज़ादी की लड़ाई थी उसको पाने के लिए बनारस का बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा। और उस समय जिस वक्त अंग्रेज़ों ने क्रांतिकारियों की आवाज़ को दबाने के लिए तमाम अखबारों पर रोक लगाई, उस दौर में वाराणसी से रणभेरी नाम का एक क्रांतिकारियों का अखबार निकलता था, जिसको वाराणसी के अलग अलग इलाकों से निकाला जाता था। ऐसे ही एक परिवार में हम इस समय मौजूद हैं जहां से रणभेरी प्रकाशित होता था। लगभग 1930 1931 की बात है। उस समय आज़ादी का जो ये संघर्ष था वो चरम पर था। हम ऐसे ही एक परिवार में मौजूद हैं, आपको दिखाएंगे ये उसी अखबार रणभेरी की मशीन है जिससे उसको प्रकाशित किया जाता था। हमारे साथ वासुदेव जी हैं, जिनके पिताजी इस पूरे अखबार को निकालने का काम करते थे। उनके द्वारा ही इसको पब्लिश किया जाता था और उसकी प्रतियां फिर मार्केट में भेजी जाती थी। वासुदेव जी, पहले तो मैं ये जानना चाहेंगे कैसे ये मशीन काम करती है, जैसा ये बताएं हमको।
ये तो ऐसे करते यहाँ पर अखबार कागज रखा जाता है और इस जगह से स्टेंसिल फंसा करके और स्टेंसिल इस पर यूँ लोड कर दिया जाता है। और ये रोलर है जो इसकी स्याही है, स्याही उधर दिखा दें, ये स्याही इसकी है, उसी से ये उसी समय की है, ब्लैक इंक है। और इस रोलर पे लगा दिया जाता था, इस रोलर पे, और यहाँ कागज रख दिया जाता है फ्रेश पेपर, और इसके बाद फिर इसको हाथ से घुमाया जाता था। जितनी प्रतियां निकालनी होती थी उतनी प्रतियां इसकी निकाल ली जाती थी।
वासुदेव जी से जानते हैं, वासुदेव जी, क्या है पूरी इस अखबार की कहानी?
वस्तुतः उस समय जब आंदोलन चल रहा था तो बनारस से प्रकाशित होने वाला एकमात्र दैनिक था और जिसको जिसके संपादक के ऊपर तमाम तरीके के आरोप लगा दिए थे उस समय की सरकार ने, ब्रिटिश सरकार ने। तो संपादक महोदय ने बोला कि मैं अपनी लेखनी गिरवी नहीं रखूंगा, मैं भले ही अखबार बंद कर दूं। और अखबार बंद हो जाने के कारण जो सूचनाएं क्रांतिकारियों को या घटनाओं को या सभाओं की मिलती थी, अहिंसक आंदोलन की ज्यादातर, वो सूचनाएं भी नहीं मिल पाती थी। तो उस समय ये हुआ कि अब संवाद सूत्र एकदम खत्म हो गया, मोबाइल का जमाना नहीं था, फोन हर जगह उपलब्ध नहीं थे, प्रकाशन ही एकमात्र ऐसा संचार का माध्यम था जिसके द्वारा इन क्रांतिकारियों को होने वाली गोष्ठियों, आने वाले क्रांतिकारी नेताओं की खबरें और उनके बोले गए शब्दों को लिपिबद्ध करके हाथ से स्टेंसिल पे लिखे और चाहे टाइप करके लिखें, जैसा जिसको मौका मिले उस समय के उस तरीके से रणभेरी निकाली जाती थी। पिताजी का योगदान रहा है, पिताजी की स्मृति है और हम लोग उनकी संतान है और देश का प्यार है इसके साथ दिखता है, इसमें वंदे मातरम दिखता है, इसमें हमको, इसमें उस समय के लोगों के संघर्ष की आवाज दिखती है।
निश्चित तौर पे बड़ी बात है कि आज की युवा पीढ़ी को ये बताना जरूरी है कि आजादी पाने में हमने कितना बड़ा योगदान दिया था। हमारे जो, जो उस वक्त के जो हमारे पूर्वज थे उनका योगदान अविस्मरणीय है। जिस तरह से इस छोटी सी मशीन के बल पर इतनी बड़ी क्रांति लाने का काम किया गया, उसे भुलाया नहीं जा सकता। गोपाल मिश्र, ईटीवी वाराणसी।